आज एक नए अभ्यास के लिए एक नए आशन के अभ्यास के लिए हम तयार हैं तो आज जिस आशन को हम सीखने जा रहे हैं उस आशन का नाम है सीर्सासन सीर्सासन को सीर्सासन कहे जाने के पीछे दो मुख्या कारण पहला जैसे की नाम से हमें पता चलता है सीर्सान की टॉप पर सबसे उपर क्योंकि सीर्सासन एक आशनों का राजा कहे जाने वाला आशन है और दूसरा सरीर की इस्थिती के हिसाब से जैसे की हमारा सर नीचे और पैर उपर इसमें हो जाते हैं तो ये पूरा का पूरा जो इस्थिती है वह सिर्ण नीचे होने के वज़े से सीरसासन भी कहा जाता है और इस आसन पे महतुपून बात यहा है कि लोग अकसर अपने घरों में दिवार के सारे तकिया लेकर किसी ना किसी तरह इसे करते हैं और व ये जो कि बहुत रिस्की है लोग वही पर अकसर जोड़ दे रहे होते हैं तो आएए देखते हैं समस्ते हैं और अभ्यास करते हैं सरप्रथम हमें सबसे पहले बज़रासन की स्थिती में आना है इस तरह सीथी कमर करके बज़रासन में बैठें और अब धीरे से आगे जाते हुए अपने दोनों हातों की फिंगर्स को लॉक करें आपस में सर की बताएगा इस्थिती कैसी है एक बार ध्यान से देखें हातों की दूरी ना तो जादा है और ना ही कम बिल्कुल पहुनियों के बराबर कर गए ध्यान देने वाली बात कि आपको धीरे धीरे अपने नजदीक पैरों को लेके आना है और चैस्ट तक जब तक ना आ जाए उठाना नहीं है और केवल एक पैर को इस तरह उठाएं और थोड़ी देर यहीं पर रोखें जब आपको लगे कि आप बैलंस बनाने योग्ये यह पर आप बना सकते हैं तब धीरे से पैरों को उठाएं और इस तरह अराम से यहीं पर देखें जल्द वाजी करने के आवशक्ता नहीं है बस यहीं पर धीरे धीरे फिर धीरे से यहां पर भुटनों को सीधा करते जाएं फिर धीरे से पैरों को सीधा करें अच्छा ध्यान कि रहे कि आपकी कमर इस तरह देखे इस तरह मुड़ जाती है यह जो पीच में आपको यहां पे करव आ रहा है यह गलत है तो आपको ध्यान देना है कि कमर जितना हो सके सीधा हो पंजा उपर खिचा हुआ और नेक वाला पोर्शन यह जो गर्दन है आपकी फ्री होनी चाहिए आप देख रहे हैं मूवेबल होनी चाहिए फ्री वहाँ पे ज्यादा वेट नहीं होना चाहिए और फिर वापसी के लिए यथा संभव रुके पहले और वैसे सीर्स आसन में फिर हम कई सारे और भी आसनो का अभ्यास आगे बढ़ाते हैं जैसे की पतमासन या फिर पैरों को खोलना या फिर हम यहीं से विरिष्टेकासन के अभ्यास में भी जाते हैं लेकिन फिलाल सिर्फ आपको इतना होल्ड करना है और फिर धीरे से वापस आने का सही तरीका देखिए वैसे ही जैसे गए थे फिरे भी अपने पैरों को तीचे लाते हुए चेस्ट के पास वाण रहे हैं और हाथों के पैरों के रखिए और कभी भी सीधे उठकर नहीं बैट जाएं सिर्फ हाथों को कुछ देर देखिए चाहे तो इस तरह मुठ्या बनाकर एक के उपर एक रखें और गर्दन को सीध अगर आपको सीधासन के सही लावों को प्राप्त करना है तो उसके सही तरीकों का पता होना बहुत ज़रूरी है जैसे कि इसके नाम से इसके गुणों से पता चल रहा है कि यह सबसे आदा फायदे मंद है और इसे करने से बहुत जादा लाग मिलता है तो इसे गलत तरीक से करने पर नुकसान भी आपको हो सकता है फेस करने पड़े तो ध्यान दे अब जैसे कि कुछ लोगों के साथ समस्या है कि वो लोग थोड़े सैटी है थोड़ा मोटे है थाई जादा है या फिर उन लोगों की पेट जादा है तो वो लोग इसे नहीं कर पाते तो उन लोगों को इसे किस तरह करना है तो वो लोग दिवार का सहरा ले सकत हैं या वो लोग केवल और केवल पहले पैरों को नस्दीक लाके कमर सीधा करना सीखें लेकिन ध्यान दें मोटा अगर आपका सरीर है तो वजन भी जादा है तो नेक पर वजन भी जादा आएगा तो आपको बड़ी ही गंभीरता से और साफधानी से किसी एक सही गुरू के न दाप्तारी हो आपके लिए गंभीरतारी हो धन्यावादा